इस वीडियो में हम समझेंगे mutual induction. Mutual induction Faraday's law पे बेस्ड है। बेहतर अंडरस्टैंडिंग के लिए फैराडेज लॉ का वीडियो पहले देखें। वीडियो का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। Mutual induction metallic coil की ऐसी प्रॉपर्टी है जिसमें एक कोयल में magnetic field चेंज होने के कारण दूसरे कोयल में करंट क्रिएट होता है, और ऐसा तभी होता है जब दूसरा कोयल पहले कोयल के magnetic field के साथ लिंक हो। आइए इस प्रोसेस को एनिमेशन की मदद से समझते हैं। एनिमेशन में हम देखते हैं कि दो मेटालिक कोयल को आमने-सामने रखा गया है और इन दोनों कोयल में नंबर ऑफ टर्न्स है। पहले कोयल को एक एसी करंट सोर्स और स्विच के साथ सीरीज में कनेक्ट किया गया है और दूसरे कोयल को एक एमीटर के साथ कनेक्ट किया गया है। जब हम फर्स्ट कोयल में करंट सप्लाई करते हैं तब कोयल में करंट फ्लो होने के कारण magnetic field क्रिएट होता है। अब क्योंकि कोयल में एसी करंट फ्लो हो रहा है जिसके कारण magnetic field लगातार चेंज होता रहता है। ये magnetic field सेकेंड coil से पास होता है। फैराडेज फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग जब भी कोयल से पास होने वाला magnetic field चेंज होता है तो उस कोयल में EMF यानी voltage क्रिएट होता है और यही voltage coil में करंट क्रिएट करता है। इस करंट को हम एमीटर की मदद से मेजर कर सकते हैं और इसी प्रोसेस को हम Mutual Induction कहते हैं। Mutual Induction को हम कुछ इस तरह डिफाइन कर सकते हैं। Mutual induction is a phenomenon when a coil gets induced in EMF across it due to rate of change of current in another coil in such a way that the magnetic field of one coil gets linked with another coil. Thanks for watching. अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर और लाइक करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।